हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे टीसीएस की, टाटा कंसल्टेंसी। टीसीएस के अंदर जो है बाईबैक का अनाउंसमेंट हुआ, मतलब कि आज एक न्यूज़ आई है कंपनी ने ऑफिशियल कि 11 तारीख को जो है ये 11 अक्टूबर को जो इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट आएंगे आई थिंक, तब जो है इसके बाईबैक के ऊपर भी ये जो है कंसीडर कर सकते हैं। तो इसके अंदर जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि ये 4000 तक जा सकता है बाईबैक से पहले या उसके बाद या फिर उसके आसपास। ऐसा क्यों लग रहा है तो वो हम देखेंगे इस वीडियो के अंदर। साथ ही साथ और भी कुछ चर्चा करेंगे। चार्ट के ऊपर अगर देखें तो कप एंड हैंडल का पैटर्न बना है, वो भी हम देखेंगे। ये डेली चार्ट है, वो वीकली चार्ट के ऊपर बना है, तो अच्छी तेज़ी आ सकती है। खास करके ये वीडियो उनके लिए है जो लोग इसके अंदर ऑलरेडी होल्डिंग रखते हैं। और वैसे नई खरीदारी की सलाह बाई या सेल की कोई रिकमेंडेशन मैं नहीं दूंगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कम्युनिटी पोस्ट के ऊपर अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ये कम्युनिटी पोस्ट के ऊपर हमने जो है पोस्ट डाली थी परसों के दिन, और ये पांच शेयर के नाम आप देख सकते हैं, H B L power, Lokesh machine, Sanghi industries. इन इसके अंदर देखें तो दो दिन के अंदर अंदर ही कितनी तेज़ी आई। अच्छे खासे अगर देखें तो लोकेश के इंडस्ट्रीज़ के अंदर आठ परसेंट के आसपास की तेज़ी दो दिन के अंदर, एच बी एल पावर पाँच परसेंट, सांगी इंडस्ट्रीज तो दस परसेंट तक उछल गया है दो दिन के अंदर। तो ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। एक बार हमारे चैनल को विजिट करें, सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, कम्युनिटी पोस्ट को भी देखें और दूसरे वीडियोज़ को भी ज़रूर देखें। जैसे कि ये वीडियो हमने कल ही पोस्ट किया था, चार शेयर इसके ऊपर हमने जो है शेयर किए थे। और यहाँ पर भी अगर देखें इसके अंदर से ये इक्लेक्स सर्विस का शेयर एक ही दिन के अंदर आज सात परसेंट की तेज़ी इसके अंदर देखने को मिली। ऐसे ही जानकारी के लिए दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब करें और शेयर भी ज़रूर करें। जो भी लोग आपके आपके फ्रेंड्स हैं जो कि शेयर मार्केट के अंदर जुड़े हुए हैं उनके साथ शेयर ज़रूर करें। चलिए आगे देखते हैं न्यूज़ के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि ये तकरीबन चार बजे के आसपास की आज न्यूज़ आई थी। यहाँ पर देखें तो बताया जा रहा है कि inform you that कि uh, board of the director will consider a proposal for buyback of equity shares of the company at its meeting to held 11 October. तो ग्यारह अक्टूबर को जो है ये हो इसके ऊपर जो है कंसीडर करेंगे। और यहाँ पर भी यही है जो कि ऑफिशियल अनाउंसमेंट है जो हमने देखा। अब बाईबैक प्राइस क्या हो सकता है वो भी हम जो, जो है एक प्रिडिक्शन अगर लगाने की कोशिश करें तो पिछले बाईबैक जब अगर देखें तो ये आप इस रिपोर्ट को देख सकते हैं, 24 मार्च 2022 की बात है। और तब भी अगर देखें तो 18,000 करोड़ के आसपास का बाईबैक हुआ था और वो जो प्राइस थी वो 4500 के आसपास थी, मतलब कि 4500 रुपये के ऊपर थी। और तब जो है टीसीएस का प्राइस इसी प्राइस के आसपास चल रहा था, तब जो है जो, जो प्राइस अभी चल रहा है। तो अब इसके चार्ट के ऊपर चर्चा कर लेते हैं।
तो उस वक्त भी अगर देखें तो इसी प्राइस के आसपास काम कर रहा था और इस वक्त भी जो है इसी प्राइस के आसपास काम कर रहा है। तो हो सकता है अगर एक अनुमान लगाने की बात, एक प्रिडिक्शन लगाने की बात करें तो उसी आ, मतलब कि बाईबैक का प्राइस जो है उसी प्राइस के आसपास हो सकता है। कितने बाईबैक का ऑफर देती है कंपनी वो जो है देखना बनता है इलेवन अक्टूबर को, और कौन सा प्राइस आता है वो भी देखना बनता है। लेकिन अगर आप यहाँ पर चार्ट के ऊपर अगर आप देखेंगे, वीकली चार्ट है इसका, यहाँ पर अगर आप देखें तो एक एक कप एंड हैंडल का पैटर्न बना है और आज जो है इसके अंदर एक ब्रेकआउट सा भी आया है और आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं इसको। और कप एंड हैंडल का पैटर्न अगर बनता है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो नीचे और जो इसका लो होता है और ऊपर का हाई, उनके बीच में जो जितना डिफरेंस होता है उतनी ही इसके ब्रेकआउट के बाद उतनी तेज़ी आने की संभावना रहती है। बात हो रही है पॉसिबिलिटी की यहाँ पर। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो तकरीबन ये जो लो है ये तीन हज़ार और सत्तर के आसपास का I think बनाया था जहाँ तक मुझे याद है। और ऊपर में अगर देखें तो यहाँ पर भी टिक किया हुआ है, तकरीबन पैंतीस सौ सत्तर रुपये के आसपास का ये हाई यहाँ पर जो है बना हुआ है। तो मतलब कि अगर राउंड फिगर नंबर में देखें तो पाँच सौ रुपये के आसपास की यहाँ पर जो है डिफरेंस है। तो अगर अब ये ब्रेकआउट आया तो अब ये यहाँ पर ये हो सकता है कि ये जो है अभी इसका प्राइस छत्तीस सौ रुपये के आसपास है, तो ये चार हज़ार तक जाने की संभावना इसके अंदर लग रही है। और जैसे कि ये कप एंड हैंडल का पैटर्न बना है और आज थोड़ा सा ब्रेकआउट भी इसके अंदर आया ऐसा लग रहा है। और इस वीकली चार्ट को अगर हम लंबा देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब इसके अंदर बाईबैक आया था तब आप देख सकते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर जो है ये चार हज़ार रुपये के आसपास का इसने हाई भी बनाया था। उसके बाद करेक्शन आया और उसके बाद जो है ये अब ये कप एंड हैंडल का पैटर्न बना है। तो अब ऐसा लग रहा है कि ये यहाँ तक जाने की संभावना इसके अंदर लग रही है। और आगे देखते हैं डेली चार्ट के ऊपर, तो खास करके जो लोग इसके अंदर होल्डिंग रखते हैं ये उनके लिए है वीडियो खास करके। और दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले हमारे चैनल को, और साथ ही साथ नीचे में Thanks का बटन है उसके ज़रिए जो है आप चाहे तो हमें सपोर्ट कर सकते हैं। और ज़्यादातर लोग तो है उसके बारे में जानते ही होंगे। इस वीडियो के नीचे में जो है सब्सक्राइब Thanks का बटन होगा। यहाँ पर अभी देखें, और एक रिक्वेस्ट आपसे हो रहा है कि सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखें, और कम्युनिटी पोस्ट के ऊपर भी जो है हम जो पोस्ट डालते हैं वो भी आप ज़रूर देखें। ये दो दिन वीकेंड के हैं, इसके ऊपर भी कई स्टॉक जो है हम शेयर करेंगे जिसके अंदर एक शॉर्ट टर्म के अंदर जो है अच्छी मतलब कि तेज़ी आने की संभावना रह सकती है, मतलब कि पॉसिबिलिटी रह सकती है। तो यहाँ पर जो है एक शॉर्ट टर्म के लिए सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं।
देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ये बाईबैक का मतलब कि अनाउंसमेंट, ये न्यूज़ आज आई है, लेकिन स्टॉक के अंदर अगर आप देखेंगे तो पिछले तीन दिनों से जो है ये तेज़ी देखने को मिल रही है। कई बार ऐसा होता है, जो लोग नए हैं उनको मैं बता दूं कि न्यूज़ बाद में आती है, शेयर के अंदर मूवमेंट जो है पहले ही आ जाती है, चाहे तेज़ी की हो चाहे करेक्शन की हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नीचे से ऊपर ये तीन दिन का अच्छे खासी इसके अंदर तेज़ी भी आई और यहाँ पर भी डेली चार्ट के ऊपर अगर आप देखेंगे तो ये इस ये जो इसने यहाँ पर हाई बनाया था उसके आसपास या फिर उससे थोड़ा सा ऊपर जो है इसने क्लोजिंग दी है आज। तो यहाँ पर ब्रेकआउट्स आया है ऐसा लग रहा है, लेकिन सोमवार को ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर जो है गैप अप ओपनिंग हो सकती है। और अब सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं। इसके अंदर शॉर्ट टर्म की बात करें तो छत्तीस सौ बीस का प्राइस है। नीचे में सबसे पहला सपोर्ट अगर देखें तो यहाँ पर जो दिख रहा है वो पैंतीस सौ साठ का जोन और उसके नीचे अगर देखें तो चौंतीस सौ अस्सी रुपये के आसपास। तो ये दोनों के दोनों शॉर्ट टर्म की अगर बात करें तो सपोर्ट यहाँ पर दिख रहे हैं। रजिस्टेंट की बात करें तो सबसे पहला रजिस्टेंट यहाँ पर दिख रहा है सैंतीस सौ रुपये के आसपास और उसके बाद देखें तो अड़तीस सौ और बीस रुपये के आसपास। तो ये दोनों के दोनों जो है शॉर्ट टर्म में अगर देखें तो रजिस्टेंट दिख रहे हैं। थोड़ा सा लम, अगर लंबा देखें तो ये चार हज़ार तक जा सकता है ऐसा लग रहा है। ये यहाँ पर बात हो रही है पॉसिबिलिटी की। और जो भी लोग इसके अंदर आप लोग इसके अंदर होल्डिंग है तो ये सपोर्ट और रजिस्टेंस को ध्यान में रख सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो फिर से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लें और दूसरे हमारे वीडियोस भी ज़रूर देखें, कम्युनिटी पोस्ट को भी आप ज़रूर देखें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.